नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, Himalaya Edu Hub के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में हम बातचीत करेंगे Pashu parichar bharti परीक्षा के बारे में, जो परीक्षा आपकी दिसंबर महीने में प्रस्तावित है। सबसे बड़ी बात यह है कि दो पार्ट में यह भर्ती परीक्षा होने जा रही है, लेकिन अभी तक जो Part A है उसका विस्तृत syllabus जारी नहीं हुआ है। विद्यार्थियों को यह समझ में नहीं आ रहा है कि दैनिक विज्ञान को कहां से पढ़ना स्टार्ट करें, कितना पढ़ें, कितना ना पढ़ें। इसके अलावा सामाजिक विज्ञान के जो सब्जेक्ट्स हैं, जितने भी सब्जेक्ट हैं, उन सबकी अपन बातचीत करेंगे। इस वीडियो में आज हमारा फोकस Part A पे ही अधिक रहेगा, कहां से हमें Part A पढ़ना है और कहां से हमें इसे छोड़ना है, वो सारी की सारी बातें हम करेंगे और किस तरह से अंतिम चार महीने की अपन एक सटीक रणनीति बना के चलेंगे। क्योंकि ऑब्वियसली देखो, आपका जो Part B है उसका जो syllabus है वह एकदम विस्तृत रूप से दिया गया है। अपन टॉपिक की बात करें तो तीस से पैंतीस टॉपिक हैं, उसमें एज it is वो सारे के सारे लिखे हुए हैं, तो वो तो आप आसानी से कर लोगे किसी भी सोर्स से, कोई भी बुक से। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि Part A जिसमें सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट्स के नाम लिखे हुए हैं और उन सब्जेक्ट्स का स्टडी मटेरियल हम कहां से लें। जो इसका नोटिफिकेशन था वो नोटिफिकेशन जब आप देखोगे तो इसमें लिखा हुआ था कि सेकेंडरी स्तर का यह होगा, पेपर होगा, लेकिन सेकेंडरी स्तर का ही नहीं भाई, इसमें क्वेश्चन बहुत अच्छे अच्छे भी आएंगे। तो आज मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कहां से चीजें पढ़नी है, कहां से हमें चीजें नहीं पढ़नी है। एक बार हम एक न्यूज कटिंग और देख लेते हैं, कल की एक न्यूज कटिंग थी, ये और देखेंगे अपन। Pashu parichar bharti विस्तृत syllabus जारी नहीं हुआ, सत्रह लाख अभ्यर्थी असमंजस में क्या पढ़ें और क्या छोड़ें। देखो सत्रह लाख से भी ज्यादा विद्यार्थी हैं जो फिलहाल असमंजस की स्थिति के अंदर हैं, उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि हमें पढ़ना क्या चाहिए, क्या हमें नहीं पढ़ना चाहिए। क्योंकि बेटा आज के इस जमाने में यह भी बहुत जरूरी है कि हमें पढ़ना क्या नहीं है, यह बहुत जरूरी है। किसी को अगर अपनी तैयारी करनी है, सरकारी नौकरी लगना है पढ़ के, तो उसको यह जानना बड़ा ही जरूरी है कि हमें पढ़ना क्या नहीं है, क्योंकि मार्केट के अंदर बहुत सारे सोर्सेज हैं और वो सोर्सेज आपको अपनी तरफ खींचते हैं। बस उसी खिंचाव के चक्कर में अपने को पढ़ना नहीं है। अगर आप ये चीज समझ गई कि हमें पढ़ाई में छोड़ना क्या है, कौन सी चीज की तरफ हमें नहीं भागना है, तो आप हंड्रेड परसेंट सफल हो जाएंगे, बहुत ही जल्दी हो जाएंगे। देखिए थोड़ा सा सरसरी भरी निगाहों से आप इस न्यूज को पढ़ लेंगे, इसमें जो मुख्य मुख्य बातें हैं वही अपन देख लेंगे। जैसे कि बोर्ड ने इस भाग के लिए ए, Part A की बात कर रहा हूं मैं, भाग ए की बात, Part A भाग के लिए जो syllabus जारी किया उसमें लिखा है कि राजस्थान राज्य के विशिष्ट संदर्भ के साथ माध्यमिक स्तर के सामान्य ज्ञान, माध्यमिक स्तर की बात चल रही है, सेकेंडरी लेवल, दैनिक विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, भूगोल, इतिहास, संस्कृति, कला और समसामयिक विषयों पर आधारित प्रश्न होंगे। यह नहीं बताया कि दैनिक विज्ञान में क्या-क्या होंगे, गणित में कैसे सवाल होंगे, संस्कृति, कला व इतिहास में किससे जुड़े हुए सवाल होंगे। लेकिन मैं आपको ये सारी चीजें बताता हूं, एक अपन जरूर एक निष्कर्ष पे जरूर पहुंचेंगे। मैं एक अच्छी खासी रिसर्च करने के बाद में आपके लिए यह वीडियो लेके आया हूं। वीडियो को अंत तक आप जरूर देखोगे, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी करोगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर जरूर कर दोगे।
पेपर का पैटर्न आप सभी को पता है, डेढ़ सौ सवाल आते हैं, जैसे तीन घंटे का समय होगा। Part A में 105, पार्ट बी में 45 सवाल होंगे। सही उत्तर पर आपको एक अंक मिलेगा और अगर गलत करते हो तो एक बटा चार आपकी क्या है भाई, माइनस मार्किंग का इसमें प्रावधान किया गया है। स्तर सेकेंडरी लेवल का होगा, यहाँ इन्होंने लिखा भी और ये चीज इनके नोटिफिकेशन में लिखी है। और न्यूनतम आपको मिनिमम 40% अंक लाना अनिवार्य है। तो ये न्यूज थी। इसके बारे में आलोक राज जी ने क्या कहा है एक बार अपन ये भी देख लेते हैं। इन्होंने कहा कि syllabus तय करना विभाग का काम है, हम विभाग से प्राप्त विज्ञप्ति के अनुसार भर्ती प्रक्रिया अपनाते हैं। विभाग को इससे अवगत करा चुके हैं कि विस्तृत syllabus भेजा जाए, बोर्ड syllabus को लेकर अपने स्तर पर निर्णय नहीं ले सकता। चलो ठीक है, इन्होंने कह दी ये बात। और हमारे लिए जहां तक संभावनाएं हैं वहां तक मैं आपको बता दूं कि ये जो सितंबर आपका महीना है, इस महीने में विभाग द्वारा आपका जो विस्तृत syllabus है, विस्तृत syllabus जो है यह जारी कर दिया जाएगा, जहां तक संभावनाएं हैं। ये पैटर्न है परीक्षा का, आप सभी देख सकते हैं। और ये देखो, ये syllabus है इसका। अपन भाग ए की बात करेंगे, भाग बी की बात अपन किसी दूसरे वीडियो के अंदर कर लेंगे। पहले अपन आज भाग ए के बारे में देखेंगे। देखो इसमें जितनी भी बातें लिखी हुई हैं, जो भी लिखी हुई हैं, जितने भी सब्जेक्ट लिखे हुए हैं, मत देखो इनको। आप एक बार यहां देखो कि परीक्षा का मानक स्तर सेकेंडरी का होगा। ये कह रहे हैं सेकेंडरी का होगा, लेकिन सेकेंडरी से कितने क्वेश्चन बन जाएंगे और सेकेंडरी तक का ही होगा तब तो भाई इसकी मेरिट तो फिर तो ये 105 सवाल हैं तो ये तो 105 में से 100 सवाल भी जा सकते हैं, आसानी से जा सकते हैं। तो इन चीजों का भी ध्यान रखना होगा। इसलिए हमारे पास अब हम क्या करें, क्योंकि एग्जाम नजदीक है यार, हम हाथ पे हाथ रख के तो बैठ नहीं सकते, पढ़ना तो हमें पड़ेगा ही। तो देखो सबसे शानदार चीज बताता हूं मैं आपको, मेरी बात बहुत ही ध्यान से सुनना, कोई भी मिस मत कर देना। आपने यह नाम सुना होगा, राजस्थान अध्ययन की पुस्तकें। देखो मार्केट में बहुत सारी बुक्स आती हैं, मैं किसी भी एक स्पेसिफिक बुक का नाम लेना पसंद नहीं करूंगा, क्योंकि मैंने उन बुक्स के अंदर syllabus देखा है कि जैसे ही Pashu parichar वाली भर्ती आई, भर्ती आते ही मार्केट में बहुत सारी किताबें आ गई, छप छप के छप छप के, कुछ नहीं किया, वही किताबें ग्राम सेवक की भर्ती में भी आएंगी, पटवारी में भी आएंगी, कांस्टेबल में भी आएंगी, एसआई में भी आएंगी, वही की वही आएंगी, बस कवर पेज चेंज कर देते हैं। अब एग्जाम का नाम है Pashu parichar, तो उसका कवर पेज चेंज करके ऊपर Pashu parichar चिपका देंगे, अंदर वही चीजें चली जा रही हैं, चली जा रही हैं। तो इन चीजों से बचो, वाकई में बचो इन चीजों से, आप चीजों को समझो। देखो राजस्थान अध्ययन की पुस्तकें हैं, इसमें जैसे कि नौवीं क्लास की पुस्तक है, दसवीं की पुस्तक है, और आप सिक्स्थ, सेवंथ और एट्थ की जो राजस्थान अध्ययन की पुस्तकें हैं इन्हें भी कंसिडर कर सकते हैं और इन्हें अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दें। और ये बुक्स मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि कैसी ये बुक्स हैं। मेरे पास इनकी ओरिजिनल कॉपी पड़ी है, गवर्नमेंट स्कूल में से ली थी मैंने ये कभी, कभी किसी समय, तो इन पे लिखा भी हुआ है राजकीय विद्यालय में निःशुल्क वितरण हेतु। ये तो दसवीं की बुक है मेरे पास में, लिखा हुआ ऊपर राजस्थान अध्ययन भाग दो, ये दसवीं की किताब है, है ना, विजय स्तंभ बना हुआ इसके ऊपर, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर। अब इसके अंदर कुछ टॉपिक हैं, आपके syllabus में दी हुई है वो चीजें, है ना। इसके अंदर कुछ टॉपिक हैं, जैसे आपके syllabus में भूगोल दिया हुआ है, अब इसमें पशुधन भी है, डेयरी विकास भी है, और पशुधन वाला टॉपिक आपके भाग ब में भी है, तो इसलिए आप ये बुक एक बार जरूर पढ़ लें। विरासत का संरक्षण, राष्ट्रीय उद्यान वन्य जीव अभ्यारण्य भी है इसमें, पंचायती राज, ग्रामीण विकास, स्वतंत्रता पूर्व राजस्थान में सामाजिक सुधार, मतलब कैसी कैसी प्रथाएं थी, किस तरह से कुप्रथाओं का उन्मूलन किया गया, सती प्रथा का उन्मूलन किया गया, वो सारी चीजें आपको इस बुक के अंदर मिल जाएंगी। फिर जैसे मैं आपको एक और बुक दिखाता हूं, अब मैं आपको दिखाता हूं कक्षा आठ की बुक। कक्षा आठ की कहाँ गई भाई, ये रही। ये है मेरे पास में कक्षा आठ के लिए राजस्थान अध्ययन की पुस्तक, आप सभी देख सकते हो अच्छे से, आपको दिखाई दे रही होगी। और इस बुक की मैं अगर बातचीत करूं तो आप ये बुक, बुक्स है ना, कोई भी एक बुक आप चार या पांच दिन में आराम से पढ़ लोगे, चीजें भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगी। अब इसमें देखो कितने अच्छे अच्छे टॉपिक दे रखे हैं, मेरी बात सुनना आप। सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजस्थान का योगदान, राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन एवं प्रमुख जननायक, राजस्थान का एकीकरण, राजस्थान की जनसंख्या, खनिज एवं ऊर्जा संसाधन, उद्योग एवं पर्यटन, जल संरक्षण एवं संग्रहण, कला तथा संस्कृति से टॉपिक है, राजस्थानी साहित्य, लोक संगीत, नाट्य, हमारी विरासत का संरक्षण। मतलब देखो यहाँ पे आपको कौन कौन सी चीजें दे रखी है। एक तो राजस्थान के संदर्भ में ही है, राजस्थान राज्य के विशिष्ट संदर्भ में, तो इसलिए राजस्थान अध्ययन की पुस्तकें बड़ी जरूरी हो जाती हैं। अब ये आठवीं क्लास की पुस्तक है, इसमें तीन चीजें कवर कर रखी हैं, एक तो भूगोल, एक इतिहास और कला संस्कृति, तीनों चीजें इसमें कवर कर रखी हैं। और जहां तक अगर अपन बातचीत करें, स्तर की बात कर रहे हैं यहाँ पर सेकेंडरी का, तो बेटा आप कॉन्फिडेंट रहोगे अगर आप नौवीं, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं और दसवीं ये सारी की सारी राजस्थान अध्ययन की पुस्तकें पढ़ लेते हो तो आप ये पुस्तकें जरूर पढ़ लें, हंड्रेड परसेंट आपको ये पुस्तकें पढ़नी चाहिए। बट एक थोड़ी सी एक चीज और है कि इन पुस्तकों को जो पढ़ने का तरीका है ना, वो आपके पास होना चाहिए। और फिलहाल अगर अपन एग्जाम को मद्देनजर रखें तो अपने को पैंतालीस नंबर वाला ये हिस्सा भी तैयार करना है। तो मैं आपको एक बढ़िया सी चीज बताता हूं, Himalaya Edu Hub की हमारी टीम ने हमारी ऐप के ऊपर एनसीईआरटी बेस्ड जो एनसीईआरटी तो राजस्थान अध्ययन की जो पुस्तकें हैं, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो पुस्तकें हैं, इनके बेस्ड एकदम शानदार नोट्स, वन लाइनर नोट्स जो हैं हमारी ऐप के ऊपर अपलोड कर रखे हैं। आप वो डाउनलोड कर लें, हमारी ऐप डाउनलोड कर लें, Pashu parichar का जो सेक्शन उसमें जाएं और जो पीडीएफ आपको मिलेगी वो डाउनलोड करें, उसका डायरेक्ट प्रिंट आउट निकलवाएं और सिर्फ और सिर्फ उससे ही पढ़ें जब तक कि विस्तृत syllabus नहीं आ जाता। अब आपको एक चीज और बता दूं मैं कि जब आप ये राजस्थान अध्ययन की पुस्तकें पढ़ लोगे, अगर उसके बाद आपका विस्तृत syllabus आता है तो मैं गारंटी देता हूं नब्बे प्रतिशत जो टॉपिक आएंगे विस्तृत syllabus के अंदर वो आप राजस्थान अध्ययन की बुक्स से कवर कर चुके हो। सिर्फ दस परसेंट ही ऐसा होगा जिसको आपको और पढ़ना होगा। समझ रहे हो मेरी बात? तो ऐप डाउनलोड जरूर कर लें, Himalaya Edu Hub application download कर लें। Part A की तैयारी बहुत ही शानदार करें, इसे मजबूत कर लें। और भी मैं आपको थोड़ी बुक्स दिखाऊं, आपके पास अगर समय रहे तो आप, जैसे ये कक्षा बारहवीं की पुस्तक है राजस्थान अध्ययन की, किसी समय मैं पढ़ा करता था ये किताबें, बहुत अच्छी किताबें हैं। ये कक्षा ग्यारह, ये आठवीं की है, ये सातवीं की है, ये छठी क्लास की किताब है, ये सिक्स्थ क्लास की बुक है। तो ये बुक्स आपके पास जरूर होनी चाहिए अगर आप वाकई में Pashu parichar की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी को पता है, देखो भाई विद्यार्थी बहुत ही असमंजस की स्थिति में है, क्योंकि इन्होंने syllabus जो है उसे विस्तृत रूप से नहीं समझा रखा है और syllabus विस्तार पूर्वक ना होने की वजह से विद्यार्थियों को तरह तरह के संकट झेलने पड़ रहे हैं। और वो संकट किस तरह के हैं? वो मानसिक संकट है, और कोई संकट नहीं है, मानसिक संकट है। उन्हीं के दोस्त उनको ऐसे टोक लेते हैं कि यार मतलब यहां से तू पढ़ रहा है, ये चीजें पढ़ रहा है, तो ये आएगा कि नहीं आएगा syllabus में, तुझे कैसे पता? डायरेक्ट लिखा हुआ इतिहास, कितना पढ़ोगे इतिहास ये बताओ, और लेवल भी लिख दिया सेकेंडरी, तो क्या सिर्फ राजस्थान का ही जरूरी है? चलो यहाँ इन्होंने राजस्थान संदर्भ दे, दे रखा है यहाँ पहले से ही कि राजस्थान राज्य के विशिष्ट संदर्भ में, तो राजस्थान राज्य के विशिष्ट संदर्भ में भी अगर अपन टेंथ तक की ही बातचीत करें तो जैसे मैं टेंथ की राजस्थान अध्ययन की बुक्स से ही मैं आपको एक कोई भी एक टॉपिक बता देता हूं। जैसे ये बुक है, इसके अंदर लिखा हुआ है कि उदयपुर के महल या फिर बूंदी के राजमहल मंदिर शिल्प, जैसे अपन बातचीत करेंगे चलो इसमें लिखा हुआ है मंदिर शिल्प, एक टॉपिक दिया हुआ है इसके अंदर पेज नंबर थर्टी थ्री पे, हाँ, मंदिर शिल्प। अब मंदिर शिल्प की अगर अपन बातचीत करें तो बहुत प्रकार के हो सकते हैं, इस बुक के अंदर जितने दे, दिए हुए हैं इससे भी ज्यादा हो सकते हैं, चीजें गहराई में भी जा सकती हैं। तो देखो आप ठीक है, अगर आपके पास ये राजस्थान अध्ययन की पुस्तकें हैं तो ठीक आप इनसे पढ़ो, नहीं है तो आप जरूर हमारी ऐप डाउनलोड कर लें, वहां से आपको जो नोट्स मिलते हैं, आप, आप जो नोट्स डाउनलोड करते हो उनमें ये मटेरियल भी है राजस्थान अध्ययन वाला, और राजस्थान अध्ययन के साथ साथ में कुछ एडिशनल बातें भी हैं वो भी आपको पढ़ने को वहां से जरूर मिल जाएंगी। तो इसलिए प्यारे बच्चों अपनी तैयारी को एक सही दिशा दें। एक चीज मैं आपको और बताऊं, इसमें एक चीज लिखी हुई है समसामयिक विषय।
काफी बच्चों का सवाल रहता है कि सर करंट अफेयर सिर्फ राजस्थान की आएंगे या इंडिया के भी आएंगे करंट अफेयर्स। जिस तरह से भाई इन्होंने अपने नोटिफिकेशन के अंदर दिया है उस तरह से आपके जो करंट अफेयर हैं ये राजस्थान के ही आएंगे। आप देख सकते हैं लिखा हुआ है राजस्थान के विशिष्ट संदर्भ के अंदर, तो करंट अफेयर वाला जो सेक्शन आपका ये राजस्थान का ही रहेगा, तो इसलिए आप करंट अफेयर्स का सेक्शन यहाँ से राजस्थान का अभी से तैयार कर लें भाई। और दिसंबर में आपका एग्जाम है तो आप कोशिश करना आप मई या जून से तो पढ़ो ही पढ़ो, मई या जून से करंट अफेयर पढ़ना स्टार्ट कर ही दो। एक चीज और मैं आपको बता देता हूँ, देखो जो बच्चे पशु परिचर की एग्जाम देंगे ऐसा तो नहीं है कि वो बच्चे सीईटी ग्रेजुएशन भी नहीं देंगे, सीईटी टेन प्लस टू भी नहीं देंगे, वो बच्चे देंगे सीईटी टेन प्लस टू भी देंगे, वो बच्चे ग्रेजुएशन वाली एग्जाम भी देंगे। तो आपकी बहुत सारी तैयारी तो वहीं से हो जाएगी ग्रेजुएशन से, और जो सीईटी टेन प्लस टू की आप तैयारी कर रहे हो आपकी खूब सारी तैयारी तो वहीं से हो जाएगी। बट फिर भी देखो यहाँ पे दिया हुआ है कि मानक स्तर सेकेंडरी का होगा और राजस्थान राज्य के विशिष्ट संदर्भ में होगा, इसलिए आप राजस्थान अध्ययन की पुस्तकें और हमारी ऐप के ऊपर जो आपको पशु परिचर के स्पेशल नोट्स मिलेंगे वो सारे के सारे डाउनलोड करें, पीडीएफ फॉर्मेट में आपको मिल जाएंगे, और उनको डाउनलोड करने के बाद में उनका प्रिंट आउट ले लें, उसके बाद में उनको अच्छे से पढ़ लें, तैयार करें। और हमारी टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कर लें भाई, आपको ऐप के ऊपर टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी पशु परिचर की। टेस्ट आप रेगुलर दें। आपको अगर ये देखना है कि किस तरह के क्वेश्चंस बनेंगे तो एग्जैक्टली वैसे ही क्वेश्चन बनेंगे जिस तरह की हमारी टेस्ट सीरीज के अंदर क्वेश्चन दिए हुए हैं। हमारे टेस्ट सीरीज में हार्ड क्वेश्चन नहीं है और ना आपकी एग्जाम में हार्ड क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि syllabus ही क्या है एग्जाम का। हमें विस्तृत syllabus चाहिए, अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ हमें syllabus चाहिए। तो I hope कि आप मेरी सभी बातें समझ गए होंगे। जल्दी से ऐप डाउनलोड कर लें आप Himalaya Edu Hub प्ले स्टोर से भी और ऐप स्टोर से भी। हाँ, जल्दी मिलते हैं अपन पार्ट बी की एक शानदार सी Strategy के साथ में, जो कि तीस प्रतिशत भारांक रखता है अपना पेपर के अंदर। तीस प्रतिशत भारांक कम नहीं होता, ये हंड्रेड परसेंट मैं कह सकता हूं कि पार्ट बी जो है ये आपकी मेरिट बनाएगा। तो इसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो लेके आऊंगा। चैनल को सभी सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर देंगे। जल्दी ही मिलते हैं अपने अगले नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।